इस वीडियो का टाइटल देख करके अंधभक्त कहेंगे, लिखेंगे, कमेंट करेंगे कि देखो भाई, तुम भी समझ गए ना कि हिंदू खतरे में है। ना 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 ना, फिर गलती कर रहे हो। हिंदू खतरे में नहीं, पूरा देश खतरे में है। पूरे हिंदुस्तान की जीडीपी वो खतरे में है, इकोनॉमी वो खतरे में है। और इस बात को मैं नहीं कह रहा हूँ, इस बात को RBI के पूर्व गवर्नर ने कहा है। कितना खतरा है? इतना खतरा है, गंभीर खतरा जिसको कहा जाता है, आज़ादी के समय वाली स्थिति के अंदर देश पहुँच गया है। एक एक शब्द को ध्यान से देखिए आप, आखिरी तक देखिए, आपको समझ में आएगा। टेक्निकल चीज़ है, लेकिन मैं फिर भी कोशिश करूँगा आपको आसान भाषा में समझाऊं ताकि आपको समझ में आए कि कैसे देश गंभीर खतरे में, उस खतरे में, उस लेवल पर पहुँच गया है जहाँ से हमने शुरुआत की थी। 1950 वाले दशक में भारत पहुँच गया है। देखिए आप, हिंदू रेट ऑफ़ ग्रोथ के बेहद करीब पहुँचा भारत। रघुराम राजन बोले यह डराने वाली बात है। अब ये हिंदू रेट ऑफ़ ग्रोथ क्या है? यह कोई हिंदू खतरे वाली बात नहीं है, यह एक टेक्निकल टर्म है। और ये क्यों इस्तेमाल की जाती है, क्या इस्तेमाल, किसने इसको शुरू किया, इसका मतलब क्या है, ये मैं आपको आगे बताता हूँ। लेकिन आप देखिए कि रघुराम राजन साहब क्या कह रहे हैं। रिजर्व बैंक ऑफ़ इंडिया के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन ने हिंदू रेट ऑफ़ ग्रोथ को लेकर गंभीर चिंता जताई है, गंभीर चिंता। उन्होंने कहा है कि भारत इसके खतरनाक स्तर पर पहुँच गया है। एक होता है ना, जैसे बाढ़ आती है तो बाढ़ आती है तो हमें जो है वो बताया जाता है कि नदी का जो लेवल है वो यहाँ तक तो गर्मी के समय पर होता है, यहाँ तक जो है वो बारिश के समय पर होता है, और फिर उसके ऊपर होता है एक खतरनाक लाल निशान। उस लाल निशान को भी क्रॉस कर ले तो मतलब कि फिर होता है कि आसपास के जितने भी इलाके के गाँव हैं वो खाली करके चले जाओ। अब नदी का पानी खतरनाक स्तर से ऊपर बह रहा है, उस लाल निशान को क्रॉस करके बह रहा है। कभी भी नदी का पानी किसी तरफ़ भी घुस सकता है, किसी तरफ़ भी बढ़ सकता है। आसपास के 10-15 किलोमीटर के गाँव खाली करवा दिए जाते हैं। तो रघुराम राजन इस बात को कह रहे हैं कि गंभीर खतरा है और खतरनाक स्थिति के अंदर पहुँच गया है। देखिए आप आगे, उन्होंने कहा कि इकोनॉमी ग्रोथ के लिए इसे समस्या करार देते हुए कहा है कि अब कारण सुनिए इसके, इसके कारण क्या है। कारण, तीन कारण उन्होंने बताए। प्राइवेट सेक्टर में स्मिथ इन्वेस्टमेंट, जो प्राइवेट सेक्टर है उसमें जो पैसा लग रहा है वो बहुत कम पैसा लग रहा है। जो बाहर की कंपनियाँ आकर के पैसा लगाती हैं वो पैसा जो लगता है वो कम पैसा लग रहा है, एक कारण। दूसरा कारण है उच्च ब्याज दरें, जो ब्याज मिलता है, जो ब्याज पर जो है वो पैसा मिलता है लोन वगैरह, उसकी जो दरें हैं वो बहुत महँगी हैं बैंक के अंदर, ब्याज की जो दरें हैं वो बहुत महँगी हो गई है, दूसरा कारण। और तीसरा कारण इन्होंने कहा है कि ग्लोबल ग्रोथ की धीमी रफ्तार। तो तीसरा कारण जो है वो ग्लोबल कारण है कि उसकी जो रफ्तार है वो धीमी है। अब उसमें भारत भी है। अब देखिए क्या कह रहे हैं ये, पहले हिंदू ग्रोथ रेट के बारे में आपको बताता हूँ। हिंदू ग्रोथ रेट का मतलब यह है कि हमारी जो इकोनॉमी होती है उसको दर्शाने के लिए कि सबसे नीचे स्तर पर, निम्न स्तर पर दर्शाने के लिए इसका नाम दिया गया हिंदू ग्रोथ रेट, कि हमारी जो इकोनॉमी की रफ्तार है वो बिल्कुल नीचे चली जाए तो फिर कहा उसको कहते हैं हिंदू ग्रोथ रेट, वो बिल्कुल कम हो गई है। अब ये जो टर्म है ये 1978 में इस्तेमाल की थी और उस वक्त के भारतीय अर्थशास्त्री राजकृष्णन ने इसको धीमी वृद्धि दर के साथ में वर्णन करते हुए शब्द को चुना था। और पीटीआई की रिपोर्ट के मुताबिक 1950 से 80 का जो दशक है वो भारत का विकास दर औसतन चार फ़ीसदी रही थी। अब इस चार फ़ीसदी इसको ध्यान रखिए आप, भारत की जो विकास दर 1950 से लेकर के 1980 तक रही वो चार फ़ीसदी रही। और ये चार फ़ीसदी का मतलब क्या है और आज कितनी है? अगर 1950 से 80 के बीच में अगर चार फ़ीसदी थी, आज कितनी है? सुनेंगे तो चौंक उठेंगे। आज़ादी के समय की बात हो रही है और आज के समय की बात हो रही है, ध्यान से सुनिए। आज़ादी के समय पर भी देश की स्थिति जो है वो कमज़ोर थी। देश जो है वो किस तरह से अंग्रेज़ों ने और उससे पहले जितने भी आक्रांता आए उन सबने कैसे लूटा, और उसके बाद में जो है, उसके बाद में फिर उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आज़ाद हुआ, एक लंबे संघर्ष के बाद में जब देश आज़ाद हुआ तो कमज़ोर था निश्चित तौर पर। तो कहा है कि उन्नीस सौ सैंतालीस के समय पर देश जब आज़ाद हुआ तो आर्थिक स्थिति काफ़ी कमज़ोर थी। कृषि प्रधान देश की गरीबी जो है वो व्यापक स्तर पर थी, बड़ी भयंकर जो है गरीबी थी उस वक्त में। और उसी वक्त में जो है इकोनॉमी की धीमी रफ्तार को शब्दों में व्यक्त करने के लिए हिंदू ग्रोथ ऑफ़ रेट का इस्तेमाल किया गया। यह है हिंदू ग्रोथ रेट। कोई ये नहीं कि हिंदू जो है खतरे में आ गए वो वाली बात, वो नहीं है। अब देखिए इसमें आगे क्या है। अब देखिए जो मैंने कहा था चार फ़ीसदी 1950 से लेकर के 1980 तक जो ग्रोथ रेट रही वो चार फ़ीसदी की थी। अब रघुराम राजन ने क्या कहा है सुनिए जरा। रघुराम राजन ने कहा है अगर हम पांच फ़ीसदी पांच फ़ीसदी ग्रोथ रेट रही तो हम भाग्यशाली होंगे। देखिए आप, चार फ़ीसदी जो है वो 1950 से 80 के दौर में, और आज वो कह रहे हैं कि अगर पांच फ़ीसदी हो जाए बहुत भाग्यशाली होंगे हम। सुनिए, रिपोर्ट में अगले वित्त वर्षीय इकोनॉमिक ग्रोथ और घटने का अनुमान जताया है। पूर्व RBI के गवर्नर ने कहा है कि अनुक्रमिक मंदी की चिंता का विषय है, प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट के लिए तैयार नहीं है। RBI की ओर से एक के बाद एक लगातार ब्याज की दरों में वृद्धि की जा रही है और इस सब के बीच ग्लोबल ग्रोथ भी धीमी रहने की आशंका है। पीटीआई के साथ ईमेल इंटरव्यू में उन्होंने आगे कहा कि अगले वित्त वर्ष में 2023-24 में अगर इंडियन ग्रोथ रेट पांच फ़ीसदी भी हासिल रहता है तो हम भाग्यशाली हो। तो ये कारण बताते उन्होंने ये सारी बातें कही है। अब देखिए, कोई मुँह उठा करके चौक चौराहे पर तो कोई बोल नहीं रहा है। एक ऐसा व्यक्ति जो भारत का गवर्नर रहा है, एक ऐसा व्यक्ति जिसने सिरे से नकार दिया था नोटबंदी के आइडिया को, वो व्यक्ति बोल रहा है साहब। और वो व्यक्ति जब बोल रहा है तो सरकार में बैठे लोग डायरेक्ट उसकी बात सुनकर के ताली तो नहीं बजाएँगे, लेकिन ज़ाहिर तौर पर पीछे पीछे जो है उसका इंटरव्यू ज़रूर देखा करते होंगे। तो देखिए, और देखना भी चाहिए और उस इंटरव्यू से सीखना भी चाहिए।
अब देखिए रघुराम राजन साहब क्या कह रहे हैं। रघुराम राजन साहब कह रहे हैं कि हमें और बेहतर करना होगा। रघुराम राजन ने कहा कि मेरा डर गलत नहीं है। केंद्रीय बैंक RBI ने इस वित्त वर्ष की अंतिम तिमाही के लिए और भी कम चार दशमलव दो फीसदी जीडीपी ग्रोथ का अनुमान जताया है। 1950 से 1980 के बीच में चार दिस, चार जो है वो जीडीपी की ग्रोथ रेट रही थी और अब चार दशमलव दो का वो ग्रोथ रेट का अनुमान जताया है। इस बिंदु पर अक्टूबर दिसंबर तिमाही की औसत वृद्धि तीन साल पहले इसी तरह की पूर्व महामारी तिमाही के अपेक्षा तीन दशमलव सात फीसदी है। उन्होंने कहा कि यह विकास दर हमारी पुरानी हिंदू ग्रोथ रेट के खतरनाक रूप के करीब है। राजन ने कहा कि हमें और बेहतर करना चाहिए। तो हमें क्या करना होगा? हमें तीन चीज करनी होगी। हमें यह करना होगा, सबसे पहले जो ब्याज दरें हैं उनको घटाना होगा। लोगों के हाथ में पैसा आए, लोगों को कम ब्याज दरों के ऊपर लोन मिले, पैसा मिले, ताकि वो बाजार के अंदर कुछ नया सेटअप करें, नई चीजें निकाल करके लाएं। एक चीज ये, और दूसरी चीज ये कि जिस तरह से प्राइवेट सेक्टर के अंदर लगातार जो इन्वेस्टमेंट घट रहा है, उसके लिए ऐसा माहौल बनाना पड़ेगा कि बाहर से विदेशी कंपनियां आए, पैसा लगाएं, और बाहर से जो है प्राइवेट सेक्टर ऐसा आए जो जिसको लगे कि हाँ भारत के अंदर जो है वो आप ग्रोथ कर सकते हैं अगर अपना पैसा लगाते हैं। लेकिन उसके लिए माहौल तैयार करना पड़ेगा, माहौल ठीक करना पड़ेगा। और तीसरा जो है वो ग्लोबल जो लगातार ग्लोबल जो ग्रोथ है वो कम हो रही है, अब वो हमारे हाथ में नहीं है। लेकिन हाँ, हम उस चैलेंज के साथ में अगर जूझते हुए चलें तो कम से कम जो है इस खतरनाक स्थिति से हम जरूर बाहर आ सकते हैं। तो बहरहाल बहुत बड़ी बात है, टेक्निकल चीजें थी, मैंने आसान भाषा में आपको समझाने की कोशिश करी है, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आएंगी। आप लोगों तक इस वीडियो को, इस खबर को, इन चीजों को पहुंचाइए, लोगों को पता चले कि साहब क्या कुछ हो रहा है और वो हिंदू खतरे वाली बात जो है वो कहां पर खड़ी है और ये हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ वो कहां पर आकर के खड़ी हो गई है। आजादी के समय पर जो है जो हालात थे वैसे हालात जो है वो बन रहे हैं और इस बात को कौन कह रहा है, इसकी अहमियत को आप समझिए। लोगों तक इस खबर को पहुंचाइए। आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में जो बेल आइकन है, घंटी है, उसको जरूर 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 दबाइए ताकि जैसे ही कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।